Hello friend, मैं हूँ पूजा, पूजा रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं kundru ki sabji. ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही अच्छी लगती है। यकीन मानिए आज हम बिना लहसुन बिना प्याज के बनाएंगे। आप सोच रहे होंगे बिना प्याज लहसुन के कैसा बनेगा ये सिंपल, तो यकीन मानिए बहुत ही कभी कभी ना बिना लहसुन प्याज के भी सिंपल सब्जी बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी लगेंगे, बहुत ही खाने में अच्छे लगते हैं। तो आज हम बिना बिना प्याज और बिना लहसुन के बनाएंगे, सिंपल मसाला सिंपल तरीके से एकदम बहुत कम टाइम में बनाएंगे और बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा और खाने में भी बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो आज के ये रेसिपी है कुंदरू, जो मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम कुंदरू लिया है, अच्छे से धो के सुखा के लिया है और इनको मैंने लंबाई में काट लिया है चार टुकड़ों में। तो आप चाहे तो दो टुकड़ों में भी काट सकते हैं। और यहाँ पे मैं एक बात बता दूँ, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग जगह पे अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे सब मैं कुंदरू ही जानती हूँ और अलग नाम जो है बहुत ही अटपटा नाम है जो मैं नहीं बोल सकती इतना। तो आज का ये kundru ki sabji जो सिंपल है, कैसे घर पर बनाते हैं, बहुत टेस्टी रेसिपी। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो, चलिए। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दिया है गैस पर और इसमें डालूंगी मैं तीन तीन चम्मच ऑयल, बस तीन डालूंगी आइडिया से, तीन चम्मच ऑयल डाल दिया मैंने। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तो तेल हमारा थोड़ा गर्म हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं। तो मैं एक छोटी चम्मच आधा चम्मच मैंने जीरा डाल दिया इसमें और जीरा को थोड़ा सा फूटने दूंगी, बस थोड़ा थोड़ा फूटे रहे। अब उसके बाद मैं एक चुटकी इसमें हींग डाल देती हूँ, हींग डाल दूंगी इसमें और थोड़ा सा इनको हिला देती हूँ। और इसमें डाल देंगे हम एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर हम डाल देंगे यहाँ पर, क्योंकि जीरा हमारे काफ़ी भून गई है, फूट गई है, तो यहाँ डाल देते हैं। और एक छोटी चम्मच में धनिया पाउडर डाल दूंगी, इनको भी हम मिला दूंगी यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा अदरक की टुकड़ा लिया जो उसको मैंने घिस के रख लिया है, उसको भी डाल देती हूँ इसमें। और दो हरी मिर्च काट के रखा था वो भी मैं डाल देती हूँ। तो इसमें दो हरी मिर्च हमने काट दिया है। तो थोड़ा हमें गैस को बिल्कुल कम करना है, क्योंकि तेज़ पे नहीं रखना, मसाला हमारा जल जाएंगे। तो इस तरीके से हमने थोड़ा सा हमें अदरक को भी भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना। और अब इसमें हम डाल देंगे सब्जियां, क्योंकि थोड़ा सा इनको भूनने के बाद ही सब्जियां डाल देंगे। तो सब्जी हम डाल देते हैं यहाँ पे और सब्जी को भी अच्छे से मिला देते हैं। आपको ध्यान रखिए, जब आप मसाला डालें उससे पहले आप गैस को बिल्कुल कम करके रखिए, ताकि हमारे मसाला जो है बिल्कुल नहीं जले। तो इनको इस मसाला में हम सब्जी को मिला देते हैं अच्छे से।
यहाँ पे हमने अदरक जो है थोड़ा सा मसाला डालने के बाद डाला, क्योंकि अदरक को थोड़ा सा ही हमें पकाना होता है, वरना अदरक जो होता है बहुत कड़वा कर देते हैं सब्जी को थोड़े, तो इसको ज़्यादा नहीं पकाना होता है अदरक को। तो इसलिए क्योंकि हम बिना लहसुन प्याज के बना रहे हैं ना सिंपल, तो इसलिए अदरक को ज़्यादा नहीं भूनना है हमें यहाँ पे। तो देखिए अच्छे से हमने मिला दिया है। अब इसमें हम बाकी मसाले और डालेंगे। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसार सब्जी में। और यहाँ पे हम डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ज़्यादा नहीं, हरी मिर्च भी हमने डाल दिया है, तो इतने हम डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने इनको भी मिक्स कर देते हैं सब्जी में मसाले को अच्छे से। तो मसाले हमने मिला दिए। आप चाहे तो इसमें एक आधा चम्मच आप जो सौंफ वाले पाउडर होता है, सौंफ पाउडर जो, वो भी आप डाल ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सौंफ पाउडर मैंने ऐड किया नहीं है जो। तो यहाँ पे हमने तीन मिनट तक भून लिया सब्जी को। अब इसमें हम ढक के पका लेते हैं पाँच मिनट तक, और बिल्कुल गैस को कम कर देंगे। तो कम गैस पे हम बिल्कुल पाँच मिनट तक पका लेते हैं अच्छे से। तो पाँच मिनट हो गई है सब्जी को, हम देखते हैं खोल के एक बार। तो देखिए काफ़ी पक गई है सब्जी। सब्जी को ना हमें ज़्यादा बिल्कुल एकदम गलाना नहीं है, क्योंकि ये गली हुई सब्जी ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा क्रंची अच्छी लगती है सब्जी। तो हमने तीन मिनट तक ऐसे ही पका लिया था खुला, और अब पाँच मिनट हमने ढक के पका लिया है। और इसी तरीके से हम थोड़ा सा और पका लेते हैं इसको। हर दो तीन मिनट बाद दो तीन मिनट बाद हमें इनको हिला हिला के थोड़ा सा हिला देना है इस तरह से सब्जी को, ताकि सब्जी हमारे जले नहीं। हाँ, दो तीन मिनट बाद अब इस तरह से हिलाते हुए पकाइए सब्जी को। तो पूरा सब्जी को टाइम आपको दस से पंद्रह मिनट लगेगी ये बनने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगेंगे। तो देखिए सब्जी हमारा लगभग पक चुकी है, थोड़ा सा देख लेते हैं। काफ़ी हाँ काफ़ी सॉफ्ट हो गई है थोड़ी थोड़ी सी। तो बस थोड़ा सा और दो तीन मिनट तक हम इसी तरह से थोड़ा सा खुला पका लेते हैं। और इसमें हम थोड़ा सा और मसाले ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक चौथाई छोटे चम्मच आमचूर पाउडर डाल देंगे, और इसमें डाल देंगे गरम मसाला, और डाल देंगे एक चौथाई छोटे चम्मच से भी कम गरम मसाला डाल देंगे इसमें। और इनको दोनों को अच्छे से मिला लेते हैं। तो यहाँ पे हमने डाल दिया एक चौथाई छोटे चम्मच आमचूर पाउडर डाल दिया है लास्ट में, और डाल दिया है एक चौथाई छोटे चम्मच से भी कम गरम मसाला। के ये सब लास्ट में डालने से क्या होगा कि इसका जो खुशबू है ना ये सब्जी में बिल्कुल बनी रहेगी, तो इसलिए हमने लास्ट में डाल दिया है। और थोड़ा सा ना इसमें हम थोड़ा सा धनिया चाहे तो धनिया भी ऐड कर सकते हैं पहले।
और इसमें ताकि अच्छे से इसमें मिल जाएंगे ना धनिया, तो अच्छे से टेस्ट भी आएगा और खुशबू भी बहुत बढ़िया आएगी। तो यहाँ पे हम मिला देते हैं अच्छे से। तो देखिए सब्जी हमारी बन के रेडी हो गई है। हम अभी गैस को बंद कर देंगे बिल्कुल। और हमारी सब्जी बुरी तरह से हमने बिल्कुल नहीं गलाया है, थोड़ा सा क्रंची भी रखी, ऐसे ही अच्छी लगती है ये सब्जी, थोड़ी सी सूखी बनती है ना इसलिए। तो देखिए अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई तो आप ज़रूर बनाइए फ्रेंड, एक बार अपने घर में बना के देखिए, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। सिंपल भी है, कम मसाला भी है, टाइम भी ज़्यादा नहीं लगती है, बहुत अच्छी बनती है, खाने में बहुत अच्छी लगती है सिंपल। तो देखिए अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ और इसको सर्व कर लेती हूँ मैं। तो देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पे प्लेट में निकाल लिया है सब्जी को और कितना अच्छा दिख रहा है, एकदम कलर भी और इसका एकदम खिला खिला और एकदम कितना बढ़िया सा दिख रहा है ना आपको। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ी सी धनिया और गार्निश कर देंगे, ऊपर से डाल देंगे। आप चाहे तो चारों तरफ धनिया की आ, वो सजा भी सकते हैं धनिया से, मतलब अच्छे से। तो यहाँ पे मैं सिर्फ ऊपर से ही डाल रही हूँ क्योंकि ऊपर से भी अच्छा दिखता है। और साइड से भी आप इसको गार्निश करने के लिए रखेंगे ना, साइड से भी गार्निश कर देंगे तो बहुत अच्छा दिखेगा। तो यहाँ पे मैंने ऐसे ही डाल दिया है धनिया को। तो आप इसी तरीके से अपने घर में बनाइए, खाइए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए फ्रेंड कैसा लगा आपको सिंपल रेसिपी। और ये क्योंकि काफ़ी ना खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है और बहुत टेस्टी भी बनी है। तो आप भी एक बार इसी तरह से बना के देखिए आपके घर में और खाइए और हमें ज़रूर बताइए कमेंट करके। तो पसंद आई तो शेयर लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए फ्रेंड, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। Tata bye bye.